बॉलीवुड किंग शाहरुख खान की अधिकतर फिल्मों का प्रोमोशन बुर्ज खलीफा पर होता है। किंग खान ऐसा क्यों करते हैं, इससे उन्हें क्या फायदा है, इसके लिए कितना पेमेंट करना होता है? पठान और जवान के बाद क्या शाहरुख अपनी अगली फिल्म डंकी का प्रमोशन भी यही करेंगे? आइए जानते हैं। बुर्ज खलीफा दुनिया के इतिहास की सबसे ऊंची इमारत, एक ऐसी इमारत जिसकी कल्पना कभी किसी रेगिस्तान में नहीं की जा सकती थी, लेकिन इंसान ने चाहा और इसे सच कर दिखाया। इस इमारत को बनाने में 12,000 मजदूर लग गए। यह इमारत दुबई में है और पूरी दुनिया के लिए आकर्षण का केंद्र बनी हुई है। बुर्ज खलीफा को दुनिया की सबसे ऊंची इमारत इसलिए कही गई है क्योंकि इसकी ऊंचाई आठ सौ उनतीस दशमलव नौ मीटर है। एक सौ तिरसठ मंजिला इस इमारत में shopping mall, swimming pool, office और सिनेमा घर जैसी सारी सुविधाएं मौजूद हैं। इस इमारत को पंचानवे किलोमीटर की दूरी से भी साफ तौर पर देखा जा सकता है। इमारत से जुड़ी एक दिलचस्प बात यह है कि निर्माण के दौरान इमारत का नाम बुर्ज दुबई था, लेकिन संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति शेख खलीफा बिन जायद अल नहयान, जिन्होंने इमारत के निर्माण में वित्तीय सहायता की थी और उन्हीं के सम्मान में उद्घाटन के दौरान इसका नाम बदलकर बुर्ज खलीफा कर दिया गया। छह साल में तैयार हुई इस इमारत के निर्माण में लगभग आठ अरब डॉलर खर्च हुए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बुर्ज खलीफा पर तीन मिनट का प्रमोशन विज्ञापन कराने का खर्चा करीब दो लाख पचास हजार दिरहम आता है। अब अगर हम इस अमाउंट को डॉलर में कन्वर्ट करें तो ये लगभग अड़सठ हजार होते हैं, जबकि भारतीय करेंसी में ये करीब पचास लाख रुपए होते हैं। जी हां, बिल्कुल सही सुन रहे हैं। अगर आपको बुर्ज खलीफा पर प्रमोशन कराना होगा तो आपको पचास लाख रुपए देने होंगे। दोस्तों, बताते चलें कि शाहरुख खान दुबई के ब्रांड एम्बेसडर हैं। शाहरुख की शख्सियत विश्वविख्यात है, इसलिए दुबई सरकार ने दुबई के टूरिज्म को बढ़ाने के लिए उन्हें यहां का यानी दुबई का ब्रांड एम्बेसडर चुना है। अब आपके जहन में सवाल होगा कि शाहरुख ही क्यों, कोई और क्यों नहीं? तो इसका जवाब यह है कि भारत की तरह शाहरुख खान पाकिस्तान और बांग्लादेश में सबसे ज्यादा पॉपुलर हैं और दुबई की साठ फीसदी आबादी इन तीनों देशों के लोगों से ही मिलकर बनी है। इसकी दूसरी बड़ी वजह यह है कि बॉलीवुड किंग शाहरुख खान खाड़ी देशों में मसलन बहरीन, कुवैत, ओमान, कतर और सऊदी अरब के सबसे चहीते और सबसे पसंदीदा हीरो हैं। यही वजह है कि शाहरुख बायकाट गैंग की रत्ती बराबर भी परवाह नहीं करते। शाहरुख को भरोसा है कि भारत की शत प्रतिशत आबादी उन्हें पसंद करती है, कुछ छुट भैयों को छोड़कर। इसलिए फिल्म रिलीज से पहले होने वाले विवाद को दरकिनार करके शाहरुख खान पूरी तरह से फिल्म के प्रमोशन में लगे रहते हैं। पठान के बाद शाहरुख की जवान का जलवा बरकरार है, कायम है। वीडियो के आखिर में बताते चलें कि शाहरुख की जवान का जलवा कायम है, फिल्म की कमाई में रोज इजाफा हो रहा है और रोज नए रिकॉर्ड्स बन रहे हैं।
वहीं सनी देओल की गदर टू भी जमी हुई है। फिल्मी जानकार बताते हैं कि इस रविवार के कलेक्शन से स्पष्ट हो जाएगा कि घरेलू कमाई में पठान का रिकॉर्ड कौन तोड़ेगा, गदर या फिर जवान। इस वीडियो में इतना ही। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को लाइक करिए, फॉलो करिए, शेयर करिए और अगर आप पहले से जुड़े हुए हैं तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपसे भी गुजारिश है कि प्लीज वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए। अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए। टेक केयर। अल्लाह हाफिज।